Welcome to ojasstudy. देखेंगे CHSL का यदि फॉर्म आप भर रहे हैं, किसी तरह कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उस प्रॉब्लम को कैसे दूर करें। देखिए CHSL का फॉर्म भरना बहुत ही आसान है। सबसे पहले आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम ओपन करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम मैंने ओपन किया है। ओपन करने के बाद आप देखेंगे लेटेस्ट जॉब वाले ऑप्शन में आकर के कि कहाँ पर CHSL का दिया है। तो देखिए SSC CHSL यहाँ ten plus two online form दिया है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे एक नई विंडो, ये पहले भी विंडो थी, ये दूसरी विंडो, नई विंडो ओपन होकर के आएगी और ये पूरा कंप्लीट आपको यहाँ पर दिया होगा डिटेल्स। देखिए यदि आप इस, इस फॉर्म को देख लीजिएगा, क्या आपकी एज आपकी 18 से 27 ईयर होनी चाहिए। अगर बैकवर्ड क्लास या एस सी एस टी में आते हैं तो उसमें छूट मिलती है आपको कास्ट के हिसाब से। वो सारी चीज़ें देख लीजिएगा। साथ साथ में ये देखना है कि आपको कब तक ये एप्लीकेशन जो है स्टार्ट हुआ है 6/11 से और 25/12 तक लास्ट डेट है इसको रजिस्ट्रेशन करने की, और लास्ट पेमेंट आप कर सकते हैं 17/12, यानी 2 दिन का टाइम देते हैं लोग। और बारह सत्ताईस अप्रैल, बारह और सत्ताईस अप्रैल के बीच में एग्जाम होने के चांसेस हैं, जो कि फर्स्ट टायर एग्जाम होंगे। तो देखिए अप्लाई पहले कहते हैं how to fill the form, या वीडियो यहाँ पे दिया है, आप इसे भी देख सकते हैं। हाउ टू रजिस्ट्रेशन, आपको क्या करना है, अप्लाई करना है। अप्लाई करना है तो डायरेक्ट आप इस पर क्लिक करेंगे। यदि आपने CHSL का फॉर्म फिल किया है पहले भी, यानी कि यदि आप कोई भी एग्ज़ाम दिए हैं CHSL का, तो केवल और केवल आपको अप्लाई करना है। अब देखिए मैंने एक फॉर्म देखिए यदि आपने कभी भी CHSL यानी SSC CHSL का एग्ज़ाम दिया है तो आपको एक ही बार अप्लाई करना होता है। आपने एक बार अप्लाई कर दिया, फॉर्म फिल कर दिया, तो आपको दोबारा केवल अप्लाई करना होता है। यदि आपने यदि आपने कभी भी S S S, S S C C H S L का फॉर्म फिल किया था, रजिस्ट्रेशन किया था, तो आपको रजिस्ट्रेशन एक ही बार करना होता है। बाकी आप जब भी कोई वैकेंसी आती है तो अप्लाई ही करना होता है। तो यदि मा-, आप ली-, आप मान लीजिए कि आपने कभी भी रजिस्ट्रेशन किया था और आपको अप्लाई करना है तो डायरेक्ट अप्लाई वाले लिंक पे यहाँ पर आकर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नई विंडो ओपन होगी जो डायरेक्ट आपको वेबसाइट पे ले जाएगी। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है, वो रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपने कभी स्टार्टिंग में रजिस्ट्रेशन किया था। रजिस्ट्रेशन नंबर भरेंगे। रजिस्ट्रेशन नंबर भरने के बाद यहाँ पे अपना पासवर्ड फिल करेंगे। पासवर्ड फिल करने के बाद यहाँ पे कैप्चा फिल करेंगे, जो एक कैप्चा है तो कैप्चा फिल कर लेते हैं हम। कैप्चा है एच आर स्मॉल एफ, ध्यान दीजिएगा कैपिटल और स्मॉल का, क्योंकि ये कैप्चा इसीलिए होते हैं, पी टू। और इसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपकी डिटेल्स आपके नाम के साथ आ जाएगी।
आप क्या करना है, डायरेक्ट आपको अप्लाई करना। जैसे ही आप फिल करेंगे, जैसे आपने लॉगिन पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आपको आप, आपके नाम से यहाँ पर आ जाएगा। आप अपने डैशबोर्ड पे इंटर कर लेंगे। जैसे आपने लॉगिन पे क्लिक किया, अपने डैशबोर्ड पे आ जाएंगे, जहाँ आपका नाम यहाँ पर दिख दिखेगा। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे, आप डैशबोर्ड पे आ जाएंगे जहाँ आपका नाम दिखेगा। इसके बाद आपको करना क्या है, अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपकी सारी डिटेल्स पहले से ऑलरेडी फिल होती हैं, क्योंकि आपने प्रीवियसली कभी रजिस्टर्ड होते हैं, कभी रजिस्टर्ड जब आपने किया था इसी वजह से ये डिटेल सारी फिल होंगी। आपको सेंटर सेलेक्ट करना है, आप जहां से बिलोंग करते हैं, जो भी आपके नियर बाई सेंटर लगे वो सेलेक्ट कर लें। मैंने सेलेक्ट किया पहले वाराणसी, क्योंकि वाराणसी से हैं। दूसरी बात सेकंड किया मैंने जो बगल में पड़ेगा गोरखपुर जो पास है, इसके बाद प्रयागराज, ये तीसरा पास है। और किस मीडियम में आप टाइपिंग करना चाहते हैं, जब आप अगर क्वालिफाई कर लेते हैं तो टाइपिंग टेस्ट होता है, तो किस मीडियम में करना चाहते हैं। मैं इंग्लिश में करना चाहता हूं तो इंग्लिश में कर दिया मैंने, इसमें भी मैंने इंग्लिश में कर दिया। अब क्या करेंगे कि कह रहा है कि क्या आपने जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड है उसे आपने मैथ साइंस स्ट्रीम से कंप्लीट किया है, तो आप किए हैं तो हाँ बोलेंगे, नहीं किए हैं तो दूसरा कर देंगे नो, अगर आर्ट स्ट्रीम स्ट्रीम है तो आपकी। नेक्स्ट है यदि आर्ट स्ट्रीम है तो आप नो कर देंगे। और नेक्स्ट पूछ रहा है कि क्या आप एक्स सर्विसमैन हैं, तो नहीं, अगर हैं तो यस करेंगे और डिटेल फिल करेंगे, जो भी डिटेल मांगेगा, नहीं है तो नहीं कर देंगे। नेक्स्ट है क्या आप एज रिलैक्सेशन में छूट चाहते हैं, यदि आपकी 27 ईयर से ऊपर एज है और आप उस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जहाँ एज रिलैक्सेशन की फैसिलिटीज़ मिलती है तो आप यस करके डिटेल फिल करेंगे। अगर नहीं चाहते हैं, आपकी 27 ईयर से एबव नहीं हुई है तो उस केस में आप नो फिल करिए। इसके बाद क्या करेंगे कि आप नेक्स्ट है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन देखिए, ज़्यादा अपने आप को दिखाना नहीं होता है। अगर आपने बहुत बड़ी भी डिग्री ले रखा है तो ज़्यादा क्यों दिखाना है कि जबकि टेन प्लस टू ही चाहिए तो टेन प्लस टू ही सेलेक्ट करिए, ज़्यादा दिखाने की ज़रूरत ही नहीं है। इसके बाद क्या करेंगे, details of qualifying education qualification, अब इसमें भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद कहता है कि स्टेटस क्या है, आप पास हैं या अपीयरिंग है, तो पास हैं, पास सेलेक्ट किया आपने। यहाँ पे पासिंग ईयर किस साल में आपने पास किया है, तो मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे 2015 में पास किया है। स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी या बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी किस बोर्ड से हैं, तो आप अच्छी तरह से जानते हैं कि अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करेंगे।
इसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे board of high school and intermediate, इसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पूछ रहा है do you want to make your personal information available to access. ये कह रहा है कि यदि आप अपनी information other job opportunity opportunity के लिए, ये कह रहा है यहाँ पर कि क्या आप अपनी इंफॉर्मेशन अदर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए भी चाहते हैं कोई एक्सेस करे, तो हाँ कर सकता है, कोई नहीं, गवर्नमेंट ही करेगा, कोई प्राइवेट नहीं करेगा। बाकी सारी डिटेल्स आपकी फिल रहेंगी। अब ये आता है यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो अवेलेबल यहाँ पे अपलोड करनी होती है, जिसकी डिटेल्स है यहाँ पर 20 से 50 के बी के बीच होना चाहिए और साढ़े तीन से साढ़े चार के, साढ़े तीन मल्टीप्लाई बाई फोर इंटू फाइव यानी कि साढ़े तीन सेंटीमीटर से साढ़े चार सेंटीमीटर के इसकी लेंथ और विथ होनी चाहिए। देखिए इस पर क्लिक करेंगे। एक ध्यान, एक बात और ध्यान दीजिएगा कि आपका, हाँ एक बात और ध्यान दीजिएगा, देखिए इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप जहाँ भी रखे हों तो एक बात ध्यान दीजिएगा कि फ़ोटो पे आपका नाम होना चाहिए, नंबर होना चाहिए। देखिए ये फ़ोटो पे आपकी डेट होनी चाहिए, जैसा कि ये डेट मैंने लिखा है। इसके बाद अपना सिग्नेचर अपलोड करेंगे। सिग्नेचर में देखिए, सिग्नेचर भी जो भी यहाँ पे प्री डिस्क्राइब हाइट हाइट और विथ यानी कि लेंथ और विथ दिया है वो आप उसी के हिसाब से करिएगा। इसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि ये जो डेट दिया है आपने फ़ोटो पे वही डेट होनी चाहिए। तो मैंने छब्बीस ग्यारह का दिया है तो छब्बीस ग्यारह मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद कह रहा है वेदर द डेट मेंशन, कह रहा है कि क्या जो ये डेट फ़ोटो पे मेंशन है वो क्लियर है, तो हाँ क्लियर है। इसके बाद आप इसमें जाएंगे, यहाँ पर I agree कर देंगे और फिर यहाँ पर कैप्चा फिल करेंगे, एन पी बी के जे करने के बाद आप प्रीव्यू बटन पे क्लिक करेंगे। लेकिन हुआ कुछ नहीं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसे लोगों को आ रही है और बार बार ये प्रॉब्लम आती है। अब देखिए प्रॉब्लम क्यों आ रही है, आप ऊपर जाएंगे कहीं तो आपने कोई इन्फॉर्मेशन छोड़ा नहीं, आपने सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर दिया, लेकिन प्रॉब्लम आपने एक जगह किया जो कि मैं भी ये कर रहा था। आपको थोड़ा सा इसको इधर जाना है, इधर जाएंगे तो देखिए चूंकि आप इतना ही दिख रहा है तो इतने ही फिल करके आप रह जाते हैं। इस पर जाएंगे इधर इस तरह से क्लिक करके तो देखेंगे कि और भी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। इसमें फिल करनी है कि रोल नंबर, यानी कि आपका जो ट्वेल्थ का रोल नंबर है और यहाँ पे परसेंटेज देना है या सीजीपीए जो भी था उसके हिसाब से देना है। तो रोल नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है। रोल नंबर फिल करने के लिए हमें जाना पड़ेगा, देखिए आपको रोल नंबर फिल करना है। रोल नंबर फिल करने के लिए आपको अपनी मार्कशीट देखनी पड़ेगी और मार्कशीट जहाँ भी पड़ी हो आप मार्कशीट अपनी देख लेंगे। ये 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 ओ ल ल ल ल ल हम जिएंगे और मरेंगे। तो इस तरह से आपने ये डिटेल फिल कर लेंगे। जब ये डिटेल फिल कर लेंगे तब जा कर के आपका फॉर्म कंप्लीट माना जाएगा। और यदि आप इस समय करते हैं, यहाँ पर आप कैप्चा फिल करके और इसे एग्री पे क्लिक करने के बाद प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं तो प्रीव्यू होगा। देखिए जैसे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ घूम रहा है।
तो इस तरह से आप प्रीव्यू कर लेंगे। देखिए प्रीव्यू करने के बाद अगर आपका सब कुछ ठीक है, फ़ोटो सही है, सिग्नेचर सही है, सब कुछ अपडेट है, अगर कुछ चेंजेज नहीं करना है, यदि चेंजेज करना है इसमें अगर कोई गलती हो गई या किसी कोई भी अगर आपने मिस्टेक कर दिया किसी तरह का, तो आपको जाना है मॉडिफाई, एडिट या मॉडिफाई पे जा कर के आप उसको चेंज कर सकते हैं। ओके, लेकिन लेकिन यदि आपको चेंज नहीं करना है, आपको फाइनली सबमिट करना है, तो सबमिट पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप फ्यूचर में कभी भी चेंज नहीं कर पाएंगे। तो मैं सबमिट कर देता हूँ, सब कुछ ओके है। करा you you can not edit after final submission, so check all details carefully, click okay if you want to submit. Submit करना चाहते हैं, कोई बात नहीं, तो आप सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे सबमिट होगा। देखिए यहाँ पे मूवमेंट हो रहा है, ऐसे ही घूम रहा है। इसके बाद देखिए सबमिट हो गया है। कह रहा है application form is provisionally accepted, do you want to proceed to payment. कह रहा है देखिए यहाँ पे सबमिट हो गया है। कह रहा है application form is provisionally accepted, do you want to proceed or payment. तो हम क्या, हमें क्या करना है, प्रोसीड करना है, तो हम यस कर देंगे। प्रिंट करना चाहेंगे तो प्रिंट कर सकते हैं या पेमेंट करना चाहें प्रोसीड फॉर पेमेंट, तो पेमेंट के लिए हम करते हैं। इसी को क्या प्रिंट करें, डायरेक्ट पेमेंट करते हैं। अब यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे। अगर दिख रहा हो तो यहाँ पे देखिए अप्लाई है, यहाँ पर प्रिंट है, यहाँ पे डाउनलोड चालान, चालान अगर चाहते हैं तो चालान जा करके बैंक से आपको जमा करना पड़ेगा। और इसे पेमेंट, तो पेमेंट पे करेंगे तो ऑनलाइन पेमेंट हो जाएगा। फिर पेमेंट स्टेटस यहाँ पर रहेगा, एप्लीकेशन स्टेटस आपका यहाँ पर रहेगा। अगर आपकी पेमेंट फंस जाती है तो डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट यहाँ पे कर सकते हैं। साइट थोड़ी स्लो चल रही है।
देखिए अब आपको पेमेंट करना है, ऑनलाइन करना चाहते हैं या ऑफलाइन करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ऑनलाइन करें, ऑनलाइन ही सबको बेस्ट होगा। ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे और आपको सबमिट पे क्लिक कर देना। हंड्रेड रुपीज़ आपके अकाउंट से कटेंगे। आगे देखते हैं कैसे कटते हैं। आपको वेट करना होगा। You are being redirected to payment page. Payment page पे जाने से पहले आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ये मोमेंट होगा। अब देखिए जैसे पेमेंट पेज पे आएंगे, कह रहा है कि आप एस बी आई बैंकिंग से करना, एस बी आई से करना चाहते हैं या अदर बैंक है जिससे आप करना चाहते हैं, कोई चार्जेस इसमें नहीं है। और अगर आप देखिए यहाँ पे नेट बैंकिंग के लिए दिया है, यहाँ पर दिया है नेट बैंकिंग, अगर किसके लिए करना चाहते हैं। अगर कार्ड पेमेंट करना चाहते हैं, अगर नेट बैंकिंग करना चाहते हैं तो आपका अगर स्टेट बैंक का है या अदर बैंक का है उस पर क्लिक करके आप नेट बैंकिंग कर सकते हैं। यदि आप कार्ड से करना चाहते हैं तो स्टेट बैंक का है या फिर अदर बैंक का डेबिट कार्ड है तो अदर बैंक से कर सकते हैं, या क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं। यूपीआई से करना चाहें तो यूपीआई से भी ऑप्शन दिया है। हम चाहते हैं क्रेडिट अपना डेबिट कार्ड से करेंगे तो क्लिक here, इस पर क्लिक करेंगे। अदर बैंक का डेबिट कार्ड है, स्टेट बैंक का नहीं है। अब देखिए यहाँ पे कंफर्म और रीसेट, रीसेट करेंगे तो पीछे चले जाएंगे। आपको कंफर्म करना है कि हमें आपको हमें पेमेंट करनी है तो कंफर्म करना है, कंफर्म कर देंगे। जैसे ही कंफर्म करेंगे फिर एक बार कंफर्म के लिए पूछेगा, फिर कंफर्म करेंगे और जैसे ही कंफर्म करेंगे हम पहुंच जाएंगे मर्चेंट अकाउंट पे, यानी कि जहां अकाउंट डिटेल्स अपनी कार्ड की डिटेल्स फिल करनी होगी और पेमेंट करना होगा। तो हम कार्ड की डिटेल फिल करते हैं और पेमेंट करते हैं। देखिए हो गया, हम यहाँ पहुँच गए। यहाँ पे फिल करनी है कार्ड की डिटेल्स जो हम फिल कर रहे हैं।
यहाँ पर एक्सपायरी डेट, कार्ड नंबर छियालीस बत्तीस सैंतीस डबल जीरो डबल जीरो जीरो चार सौ अठहत्तर इकहत्तर इक्यावन इकहत्तर इक्यावन। अब क्या है भाई, ये है नौ दो हज़ार बाईस। Card holder name, CV number आपको फिल करना होगा। फिर इसके बाद कैप्चा, फिर पे पर क्लिक करना है।
तो इस तरह से देखिए पेमेंट हमारी कंप्लीट फेल्योर हो गई है। अब क्यों हुई है मर्चेंट ऑनलाइन एसबीआई ने? देखिए अगर आपकी पेमेंट फेल हो जाती है तो डायरेक्ट पेमेंट लिंक पे क्लिक करेंगे और पेमेंट लिंक पे क्लिक करने के बाद पेमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से स्टार्ट करेंगे आप पेमेंट प्रोसेस कंप्लीट करना। क्योंकि मेरी पेमेंट फेल हो गई थी इसलिए मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। अगर आपने एक बार पे कर दिया है और आप डायरेक्ट आपने अप्लाई कर दिया है लेकिन पेमेंट नहीं किया है तो भी आप वहीं से पेमेंट करेंगे लॉगिन करके।
ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे क्योंकि हम ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं। यहाँ पर सबमिट करेंगे। सबमिट पे जैसे क्लिक करेंगे, वेट करेंगे, नया पेज ओपन होगा और वहाँ हम या तो ऑनलाइन नेट बैंकिंग के थ्रू या डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप या तो नेट बैंकिंग या तो फिर कार्ड पेमेंट कर सकते हैं, ये सब यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर आप नेट बैंकिंग, यहाँ कार्ड पेमेंट और यहाँ अदर पेमेंट मोड दिया गया जिसमें यूपीआई से कर सकते हैं। यदि आप किसी का भी यूज़ करें, यहाँ पे कार्ड किसी का भी यूज़ करें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यदि स्टेट बैंक का यूज़ कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, कार्ड के थ्रू अगर कर रहे हैं। अगर यदि आप अदर बैंक का यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसी तरह से अगर नेट बैंकिंग आप स्टेट बैंकिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर, और अदर बैंक की है तो यहाँ पर। तो हम नेट बैंकिंग करते हैं। यहाँ किस बैंक का यूज़ कर रहे हैं आप बैंक को सेलेक्ट करेंगे। तो मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ DCB bank, DG bank by DBS। फिर मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। ये हमें नए पेज पे ले जाएगा जहाँ पे रिडायरेक्ट कर देगा। हम यहाँ पर जाएंगे और अपनी आईडी भरेंगे, पासवर्ड फिल करेंगे और इसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। देखिए पे नाउ पर क्लिक करेंगे, ओटीपी आएगा, जो भी ओटीपी आएगा उस ओटीपी को फिल करेंगे।
और इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो बैक टू मर्चेंट पेज, आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो गया है। जैसे ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होगा तो इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी और बैक टू मर्चेंट पेज पे जैसे क्लिक करेंगे आप बैक टू मर्चेंट पेज पे चले जाएंगे। अब ऐसे कुछ एरर आ गई है, कोई बात नहीं। Due to network problem we are unable to process your request request, यानी कि मर्चेंट पेज पे नहीं गया। अब हम क्या करेंगे, फिर से लॉगिन करके अपना स्टेटस देखेंगे। जाएंगे यहीं पर क्लिक करके जहां अप्लाई करके आपने किया गए थे सरकारी रिजल्ट से, वहीं से आप क्लिक करके और देखेंगे अपना स्टेटस की क्या स्टेटस है। देखिए यहाँ पर ऑलरेडी लॉगिन है तो गो टू डैशबोर्ड, डैशबोर्ड पे जाएंगे। जैसे डैशबोर्ड पे जाएंगे देखते हैं। अब हम देखते हैं अपना पेमेंट स्टेटस। पेमेंट स्टेटस क्योंकि हमने पेमेंट सक्सेसफुल हो गया था, स्टेटस देख लेते हैं। जैसे स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख रहा है you not paid the fees yet, ऐसा कैसे हो सकता है। यहाँ पर हमने कर दिया क्लोज, क्योंकि ये पेमेंट स्टेटस में ऐसे दिखा रहा है जबकि ऑलरेडी सक्सेसफुली पेमेंट हो गई है और हमारे पास मैसेज भी आ गया है। देखिए पेमेंट तो हो गई है, लेकिन ये कह रहा है नोटिफिकेशन, अगर आपकी पेमेंट नहीं आ रही है तो डबल वेरिफिकेशन पेमेंट। देखिए ये बहुत अच्छा हुआ कि आप इस वीडियो में देख लेंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं कि पेमेंट आपके सामने सक्सेसफुली हो गई थी और पेमेंट स्टेटस पे जैसे ही क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पर कुछ और दिखा रहा है, कह रहा है कि पेमेंट आपके सामने सक्सेस हो गई थी, लेकिन हम पेमेंट स्टेटस पे अभी क्लिक किए हैं और जैसे ही क्लिक करते हैं तो देखिए हमारे पास क्या मैसेज आता है। और मैसेज आ रहा है you have not paid fees yet, यदि आप आपने अभी तक फीस पे नहीं किया है। इसको क्लोज कर देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन दिया है डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट, तो यहाँ पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करते हैं।
और देखिए यहाँ पर दे रहा है कि ट्रांजैक्शन स्टेटस फेल्योर, पता नहीं क्यों फेल्योर क्यों हुआ, जबकि यहाँ से पैसे कट गए हैं। तो ये इनकी फॉल्ट है। अब इसके लिए देखना पड़ेगा कि क्यों हुआ। पेमेंट डीटीयू पेमेंट तो अच्छा मैं इस पर कर रहा हूँ तो कह रहा है डिस्प्यूट ट्रांजैक्शन, डिस्क्रिप्शन में दे दिया पेमेंट जो है डिस्क्रिप्शन में कि डिस्प्यूट ट्रांजैक्शन। इस देखिए पेमेंट फेल हो गई है, तो इसको if your if your fees is deducted please wait for forty eight hour and check again. कह रहा है कि अगर आपकी फीस डिडक्ट हो गई है तो अड़तालीस घंटे। देखिए कह रहा है, हम तो अभी आपने देख लिया कि पेमेंट डन हो गई थी, ट्रांजैक्शन रेफरेंस आईडी भी यहाँ पे दे दिया है और फेलियर दिखा रहा है, पता नहीं क्यों फेल हो गया है। अगर यहाँ पे देखिए प्रिंट करके रखिए या ना रखिए, प्रिंट वैसे कर लीजिए, इन फ्यूचर आपको काम आएगा। अदरवाइज़ देखिए मैं इसको प्रिंट कर लेता हूँ क्योंकि ये काम आएगा। प्रिंट कर लिया मैंने, या फिर चाहें तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए स्क्रीनशॉट लेने के लिए नहीं क्योंकि रिकॉर्डिंग चल रही है। यहाँ एक ऑप्शन दिया है कि if you your fees is deducted please wait for forty eight hours and check again. अड़तालीस घंटे आपको वेट करना होगा, फिर आप इसको चेक करेंगे तो यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। इसको हम क्लोज कर देते हैं क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे मैसेज दिया है कि अड़तालीस घंटे वेट करिए। तो डिडक्ट हो गया है, फेल्योर पता नहीं क्यों फेल्योर है। एप्लीकेशन स्टेटस देखते हैं। एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करेंगे और एप्लीकेशन स्टेटस एक बार चेक कर लेते हैं।
देखिए एप्लीकेशन कंबाइंड यहाँ पे दे रहा है प्रोविजनली एक्सेप्टेड, हमारा रजिस्ट्रेशन एक्सेप्टेड है। देखिए रजिस्ट्रेशन जो है हमारा एक्सेप्टेड है, यहाँ पर फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड जो हमने किया एक्सेप्टेड है, अप्लाई फॉर्म ये भी एक्सेप्टेड है, पेमेंट स्टेटस जो है अभी इनकम्प्लीट है और एप्लीकेशन स्टेटस भी अभी इनकम्प्लीट है। क्यों कम इनकम्प्लीट है? क्योंकि पेमेंट जो है फेल दिखा रहा है और कह रहा है कि 48 घंटे बाद आप दोबारा चेक करिए। तो अब क्या करेंगे कि 48 घंटे जैसे हो जाते हैं, बीच में मैं चेक करता रहूँगा, अगर 48 घंटे बाद जैसे हो जाते हैं या फिर बीच में भी हो जाते हैं, तुरंत मैं वीडियो बना करके आपको अपडेट कराऊंगा। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। कैसी रही ये वीडियो, अच्छी रही तो आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और इस तरह की कोई प्रॉब्लम आपको भी आती है तो आप उससे घबराएं ना, आप उसको क्रॉस वेरिफिकेशन करें जहां डबल वेरिफिकेशन के लिए दिया है। जैसे कि आपको मैं दिखा दूं कि देखिए पहले आप अप्लाई पे क्लिक करके अप्लाई करेंगे। अगर प्रिंट करना चाहते हैं, जो भी आपने अप्लाई किया तो प्रिंट कर लीजिएगा, कोई ज़रूरत भी नहीं होती है। डाउनलोड ऑफलाइन चालान, अगर आप बैंक में जाके जमा करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके चालान ले लीजिएगा। यदि आप पेमेंट करना चाहते हैं ऑनलाइन तो इस पर क्लिक करके पेमेंट करेंगे। अगर स्टेटस देखना है तो इस पर क्लिक करेंगे, क्योंकि कभी-कभी कट जाते हैं पैसे और वो अपडेट होने में टाइम लगता है, जैसा कि मेरे साथ हुआ है। अगर मान लीजिए कि अगर कट, अगर आपके पैसे कट गए और कटने के बाद 48 घंटे वेट करिए और इसके बाद डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट इस पर क्लिक करके आप डबल वेरिफिकेशन कर सकते हैं। यदि अपना एप्लीकेशन के स्टेटस देखना है तो आप इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, कैसी रही ये वीडियो, अच्छी रही तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अभी जो प्रॉब्लम मेरे साथ आई है उस प्रॉब्लम को मैं आप सबके साथ शेयर करूंगा, ताकि आपको वो प्रॉब्लम अगर आए तो आप घबराएं ना और उस प्रॉब्लम का कैसे सलूशन, क्या सलूशन होगा आप भी जानते रहें। कैसी रही ये वीडियो, अच्छी रही तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you, जय हिंद।